Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज हम लोग मौलिक अधिकार से जुड़े महत्वपूर्ण प्रश्न देखने जा रहे हैं। ये महत्वपूर्ण प्रश्न सभी परीक्षाओं के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए देखते हैं। पहला हमारा प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकारों की व्यवस्था है? तो भारतीय संविधान के भाग तीन में मौलिक अधिकारों की व्यवस्था है। हमारे संविधान में जैसे तीन सौ पंचानबे अनुच्छेद बाईस भाग है, उसी तरह भाग तीन में है। संविधान के भाग तीन के किन किन अनुच्छेदों में मौलिक अधिकारों का वर्णन है? तो संविधान के भाग तीन के अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक मौलिक अधिकारों का वर्णन है। आइए हमारा तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। कानून के समक्ष समानता वर्णित है, ये कौन सा अधिकार है? अनुच्छेद चौदह में समानता का अधिकार चौदह से अठारह तक, उसी में अनुच्छेद चौदह है कानून के समक्ष समानता का अधिकार। शोषण के विरुद्ध अधिकारों का वर्णन है अनुच्छेद तेईस से चौबीस में। हमारा अगला क्वेश्चन है, नागरिकों को प्रत्याभूत छह स्वतंत्रताएं किस अनुच्छेद के अंतर्गत दी आती हैं? अनुच्छेद उन्नीस के अंतर्गत नागरिकों को छह स्वतंत्रताएं दी गई थी, पहले सात थी, जिसमें से संपत्ति की हटा के अब छह हो गई हैं। धार्मिक धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार वर्णित है, ये अनुच्छेद पच्चीस से अट्ठाईस में आता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, चौदह वर्ष से कम आयु के बालकों को कारखाने या जोखिम भरे काम पर नियुक्त नहीं किया जा सकता, यह अधिकार किस अनुच्छेद में वर्णित है? यह अधिकार अनुच्छेद चौबीस द्वारा वर्णित है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार वर्णित है, अनुच्छेद बत्तीस में संवैधानिक उपचारों का अधिकार आता है। इसमें पांच रिटें हैं जो हमने आगे बता चुके हैं। संवैधानिक उपचारों के अधिकार को किसने संविधान सभा की आत्मा या हृदय कहा है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने संवैधानिक उपचारों को यानी जो अनुच्छेद बत्तीस है उसको संविधान सभा की आत्मा या हृदय कहा है। भारत का संविधान स्पष्टता प्रेस की आज़ादी की व्यवस्था नहीं है, किंतु यह आज़ादी अंतर्निहित है अनुच्छेद अनुच्छेद उन्नीस का ए हमारा जो है बोलने की स्वतंत्रता या अभिव्यक्ति करने की स्वतंत्रता। इस अनुच्छेद में हम लोग बोल कुछ भी बोल सकते हैं या ये अनुच्छेद उन्नीस के ए के अंतर्गत आता है। छह से चौदह वर्ष की आयु के सभी बच्चों को शिक्षा का अधिकार किस अनुच्छेद के अंतर्गत दिया गया है? अनुच्छेद इक्कीस के अंतर्गत राज्य सरकार अपने प्रदेश में सभी बच्चों को छह से चौदह वर्ष की शिक्षा प्रदान करेगी। मूल अधिकारों को प्रवर्तित करने के लिए रिट जारी कर सकते हैं। अनुच्छेद बत्तीस में जो पांच रिटें वो उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय दोनों ही प्रवर्तित कर सकते हैं। जब सर्वोच्च न्यायालय किसी व्यक्ति अथवा संस्था को उसके दायित्व के निर्वहन हेतु लेख जारी करता है तो उसे कहते हैं परमादेश। ये रिट है, ये परमादेश रिट है। संविधान को कौन सा अनुच्छेद उच्चतम न्यायालय को मूल अधिकारों का सजग प्रहरी बनाता? अनुच्छेद तेरह, ये न्यायिक पुनरावलोकन वाला अनुच्छेद है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, बंदी को न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करना कहलाता है बंदी प्रत्यक्षीकरण। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को दबाना मत भूलिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो हमने एक इससे पहले वीडियो बनाई थी मौलिक अधिकार, जिसमें कि बारह से लेकर बत्तीस तक सारे अनुच्छेद हमने सही से समझाए। Thank you.